हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सोम क्लासेस में। दोस्तों, यूपी टेट के द्वारा जो ऑफिशियल आंसर की जारी की गई है उसे देखकर वास्तव में ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों पर पैसे लेने का एक तरीका है, क्योंकि जैसा आप समझ पा रहे होंगे लगभग 10 से 12 ऐसे क्वेश्चन हैं जिन पर ज़बरदस्त तरीके से डाउट है और जो एक प्रश्न की आपत्ति के लिए क्वेश्चन मांगा गया है लगभग पाँच सौ रुपये मांगे गए हैं। तो आप समझ सकते हैं ये क्या हो रहा है। पहला सवाल ये है कि जब इतनी बड़ी मात्रा में एक क्वेश्चन पेपर में डेढ़ सौ प्रश्न होते हैं और एक डेढ़ सौ प्रश्नों में आप लगभग बारह से तेरह क्वेश्चन गलत बनाते हैं तो आप किस हद तक जा रहे हैं? यानी एक पूर्ण रूप से पेपर का शुद्धिकरण माना जाता है और दोबारा पेपर कराने की प्रक्रिया होती है। मगर फिर भी हम आपको बता दें कि उनसे वो क्वेश्चन हैं जिन पर डाउट है, जिन पर आपको कॉमन मार्क्स मिलेगा, ऑफिशियल आंसर की में आंसर क्या है और वास्तव में आंसर क्या है, वो सभी हम आपसे इस क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। वीडियो को लाइक करके शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और यदि क्वेश्चन पर डाउट लगाना है तो एक कंबाइन कमेटी बनाकर लगाइएगा, ग्रुप बनाकर लगाइएगा, सिंगल स्टूडेंट आपत्ति दर्ज ना करें, उससे शायद आयोग पर कोई इतना बड़ा फर्क ना पड़े, उससे आपका फंडली जो है चार्ज वो भी शायद आपको कम होगा। स्वतंत्र रूप से भूमि में रहने वाला अवायवीय जीवाणु जिसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है वह क्या है? दोस्तों इस चीज़ को समझना होगा, नाइट्रोजन एन टू के स्थिरीकरण की क्षमता राइजोबैक्टीरियम, राइजोबियम में भी है, क्लोस्ट्रीडियम में भी है और एजोबैक्टर में भी है। केवल एक केवल जो है वो ऑप्शन नंबर सी यानी जो दिया है इन्होंने we vibrio, vibrio में नाइट्रो स्थिरीकरण की क्षमता नहीं होती, तो जिसने ऑप्शन नंबर ए लगाया है उसे भी सही होगा, ऑप्शन नंबर दो लगाया है उसका भी सही होगा और ऑप्शन नंबर चार लगाया है वो भी सही होगा। तो इस पर्सन के लिए कॉमन अंक दिया जाना चाहिए, यह कॉमन अंक के लिए क्वेश्चन है, तो इस पर आपत्ति जरूर जरूर दर्ज करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट पर्सन है जो डाउटफुल क्वेश्चन के अंदर, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रथम प्रयोग कब और कहां हुआ था। प्रथम प्रयोग पूछा गया है कि प्रथम प्रयोग कहां हुआ गया था, तो 1951 जो सबसे पहले तीन सौ छप्पन का प्रयोग किया गया था वो पंजाब में किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में। मगर जब आप ऑप्शन में देखेंगे पंजाब का कोई ऑप्शन ही आपको देखने में नहीं मिलेगा। इसके बाद जो है केरल फिफ्टी नाइन्टी नाइन, इसके आधार पर आयोग ने जो इसका आंसर बताया है वो ऑप्शन नंबर सेक फर्स्ट बताया है, यानी केरल 1959। यदि प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता कि जो नीचे विकल्प दिए गए हैं वो उनमें से कौन से स्टेट ऐसा है जिसमें प्रथम बार आ, आ, ये आपका तीन सौ छप्पन लागू किया गया था, तो इसके आधार पर हो सकता था केरल, मगर प्रथम बार कहा गया है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रथम प्रयोग, तो प्रथम प्रयोग 1951 में पंजाब में हुआ था और पंजाब ऑप्शन में नहीं है। तो हम फिर गुजारिश करेंगे आयोग से कि इस पर्सन के लिए भी कॉमन मार्क्स दिया जाए और सभी स्टूडेंट को इस पर्सन के लिए कॉमन अंक मिले, क्योंकि यह पर, इन पर्सनों में अभ्यर्थी की कोई गलती नहीं है, अपनी सोच के अनुसार जो उसने पढ़ा है उसके अनुसार आंसर लगाए हैं, क्योंकि जो उन्हें ऑप्शन ही नहीं मिल रहे तो वो क्या करें, उनकी गलती कोई नहीं है। ये आयोग को देखना होगा कि उन पर्सनों के साथ क्या करना है। नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं जो डाउटफुल क्वेश्चन में आता है।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में थारू जनजाति कहाँ निवास करती है? तो भारत में थारू जनजाति उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र व उत्तराखंड दोनों में निवास करती है। तो ऑप्शन फर्स्ट लगाने वाले भी सही हैं और ऑप्शन सेकंड लगाने वाले भी सही हैं और लगभग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कैंडिडेट हैं जिन्होंने दोनों ऑप्शन चुने हैं। तो यह कह देना केवल कि उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में या उत्तर उत्तराखंड में, तो यह गलत होगा। और आयोग के द्वारा जो आंसर बताया गया है, उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है, यह सही है, मगर वास्तव में गलत यह भी नहीं है उत्तराखंड। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट और सेकंड दोनों इसके लिए सही होंगे और कॉमन अंक इसके लिए दिया जाना चाहिए, क्योंकि अभ्यर्थी को यह विकल्प चुनने में बड़ा दिक्कत करना पड़ता होगा कि जब एक ही पर्सन में उसे दो विकल्प सही मिले तो अब वो करे क्या। तो जो पर्सन छोड़ता है उसे भी नंबर मिले। तो केवल हम तो वो बताना चाहते हैं कि ये आयोग की सरासर गलती है, जो प्रश्न गलत दिए गए हैं, जो आंसर गलत दिए गए हैं, और अभ्यर्थी इसमें कोई गलती नहीं है। अभ्यर्थी के केवल एक राय है, एक मांग है कि वो इन पर कॉमन मार्क्स दे। नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट पर्सन आता है, देखिए नेक्स्ट पर्सन है कि किस देश में लचीला संविधान लागू है, किस देश में लचीला संविधान लागू है। तो ऑप्शन जो दिया गया है इसमें तीन नंबर ऑप्शन दिया गया है आयोग की तरफ से, यूनाइटेड किंगडम यानी यूके। आंसर बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, यूनाइटेड किंगडम में लचीला संविधान लागू है। मगर दोस्तों उसके साथ साथ आपको यह भी समझ लेना चाहिए कि भारत में भी लचीला संविधान है और अमेरिका में भी लचीला संविधान है। यह तीनों देश, दो तीन और चार, तीनों देश ऐसे हैं जिनमें लचीला संविधान लागू है। यूनाइटेड किंगडम पहला यानी स्टेट है, यानी पहला देश है जिसमें सबसे ज़्यादा लचीला लचीला कानून है। मगर इसके साथ हम यह बिल्कुल नहीं कह सकते यूनाइटेड किंगडम के साथ कि भारत और अमेरिका में लचीला संविधान नहीं है। यदि हम इस संबंध में बात करें चीन की, तो चीन में लचीला संविधान लागू नहीं है, वह एक कम्युनिस्ट देश है और वहाँ का कानून सख्त है। तो यदि प्रश्न पूछा जाता कि निम्न में से किस देश में लचीला संविधान लागू नहीं है, तो बिल्कुल सही होता चीन। मगर क्योंकि ऑप्शन में आपको यूनाइटेड किंगडम दिया गया है, तो जिसने यूनाइटेड किंगडम लगाया है उसे भी नंबर मिलना चाहिए, जिसने भारत में लगाया है उसे भी नंबर मिलना चाहिए। तो हमारी इस पर्सन पर भी डाउटफुल क्वेश्चन की मांग है कि यह भी डाउटफुल क्वेश्चन है। दोस्तों इस चीज़ को आपको समझ लेना चाहिए कि आपको कम्युनिटी के साथ आपत्ति दर्ज करें, बिना कम्युनिटी के आपत्ति दर्ज ना करें। इन क्वेश्चनों का प्रूफ मैं आपको पीडीएफ फाइल में दे दूंगा, जो प्रूफ विद ऑथेंटिक सोर्स की आप पीडीएफ फाइल हमारे लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए वर्धन की पंक्ति कुदली आधार पल्ला लोचन एक ध्यान पद दिया गया था जिसमें पूछा गया था निम्न में से पद्यांश में से कौन सा रस है। तो देखिए समझना होगा यहाँ दोनों तरह के रस विद्वान हैं, इसमें श्रृंगार रस भी और वात्सल्य रस भी। आयोग के द्वारा जिसका आंसर दिया गया है वो दिया गया है वात्सल्य रस, और जो वास्तविकता है उसमें श्रृंगार रस भी झलकता है। तो अब यह प्रश्न यदि मैं कहूँ कि कॉमन मार्क्स मिलेगा तो शायद इस प्रश्न के लिए कॉमन मार्क्स ना मिले, क्योंकि यदि आप ध्यान ध्यान से पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि इसमें शायद वात्सल्य रस का एक भाव झलक रहा है, उस सही इसके श्रृंगार रस से ज़्यादा। तो इस पर शायद आपको कॉमन मार्क्स ना मिले, मगर यदि आप डाउटफुल इस पर क्वेश्चन पर आपत्ति दर्ज करना चाहते हैं तो शायद मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन पर आपको मार्किंग ना मिल पाए। तो कोशिश आप इस क्वेश्चन को छोड़ने की करें, क्योंकि आयोग के द्वारा जिस प्रश्न में साफ साफ दिखा है कि एक वात्सल्य रस का भी भाव झलकता है, इस तरह के प्रश्न पर आखिरी जो उत्तर होता है वह आयोग का होता है। आयोग ही अपने अनुसार इस तरह के आंसर की पुष्टि करता है। तो इसमें वात्सल्य रस का भी भाव है, श्रृंगार रस का भी भाव है, दोनों तरह के आंसर इसमें दिए गए हैं। तो इस पर शायद आपको डाउटफुल क्वेश्चन में आंसर ना मिले। नेक्स्ट पर्सन देखते हैं, जो नेक्स्ट पर्सन आता है वो नेक्स्ट पर्सन क्या है। देखिए नेक्स्ट पर्सन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। क्वेश्चन नंबर 50, और शायद जो यूपी टेट का एग्जाम हुआ है उसका सबसे डाउटफुल क्वेश्चन यही है, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। चील, कढ़ी, सरसों और संतान। जो आयोग की तरफ से आंसर दिया गया है वो संतान दिया गया है। संतान पुल्लिंग शब्द है। संतान होता है यह आप कभी नहीं लिखते, संतान जाति है। संतान पूर्ण रूप से स्त्रीलिंग शब्द है, मगर आयोग ने फिर भी इसे संतान को पुल्लिंग शब्द मानकर चली है। तो देखिएगा, मैं आपको बिल्कुल निश्चित तौर पर बता दूं, यह सरासर रूप से रॉन्ग क्वेश्चन है। यूपी टेट का सबसे डाउटफुल क्वेश्चन है। संतान पुल्लिंग शब्द नहीं है। ऑप्शन चील और सरसों में से आपका होना चाहिए। तो देखिए एक तरह से चारों ही प्रश्न में पूर्ण रूप से एक सत्य क्वेश्चन कोई नहीं बता सकता। सबको यदि आप इसके वाक्य बनाने प्रारंभ करें, चील उड़ता है, चील उड़ती है। देखिए यदि आप चील को पक्षी मानते हैं कि चील एक पक्षी है, और फिर आप कह सकते हैं कि पक्षी उड़ते हैं, पक्षी उड़ता है, तो आप कह सकते हैं कि चील एक क्या होगा, चील आपका पुल्लिंग शब्द हो सकता है। सेकंड आपका आता है सरसों। सरसों बोई जाती है, सरसों बोया जाता है, इस तरीके से आप इसे भी स्त्रीलिंग शब्द में काउंट नहीं कर सकते। दो विकल्प थे जो सबसे ज़्यादा डाउटफुल माने जा रहे थे, यानी इसका आंसर माना जा रहा था कि या तो सरसों होगा या चील होगा, मगर संतान इसके लिए बिल्कुल सही आंसर नहीं होगा। तो दोस्तों इस पर्सन के लिए क्वेश्चन का आंसर बदला जाएगा, इस पर्सन के लिए आंसर बदला जाएगा और इस पर्सन का आंसर बदलकर शायद फर्स्ट और थर्ड में से कोई एक हो। हाँ, तो ये भी, मगर वास्तविकता ये है कि प्रश्न बदलना केवल निहार्थ नहीं है। पहले आप क्वेश्चन गलत बताते हैं, उसके बाद आप आंसर गलत बनाते हैं, तो कहीं ना कहीं थे आप एक तरह से जो स्टूडेंट हैं उनका मनोबल तोड़ते हैं और उनसे कहीं ना कहीं जो पैसे की सोर्स लगाई जा रही है कि पैसा आपको कंबाइन करके आपत्ति दर्ज करनी है, तो शायद वो भी एक इसका इफेक्ट हो सकता है। नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट पर्सन है वो कौन सा है, देखिए नेक्स्ट पर्सन आता है हिंदी साहित्य सम्मेलन nine eighteen ninety three, Kashi Nagari Pracharini Sabha nineteen eighteen और राष्ट्रीय प्रचार समिति वर्धा।
क्वेश्चन में यह सही है, यह भी सही दिया गया है, मगर जो राष्ट्रीय प्रचार समिति वर्धा दिया गया है और इसका जो टाइम पीरियड है वो कहीं मैच नहीं खाता, यानी इसका जो टाइम पीरियड है वो 1936 है। 1936 में राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा का शुरुआत हुआ था, मगर यदि आप ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन नंबर एक 1893, ऑप्शन नंबर बी 1918 और ऑप्शन नंबर सी 1910। 1936 कहीं भी इस ऑप्शन में नहीं है, तो आप मैचिंग कैसे करेंगे? तो इस क्वेश्चन के लिए निश्चित रूप से आपको एक नंबर जो कॉमन मार्क्स मिलना है वो तय है, उसमें कोई बदलाव नहीं होना है। सुनिश्चित कर लीजिएगा कि इस प्रश्न के लिए आपको कॉमन मार्क्स दिया जाएगा और लगभग तीन दिन तक आपको क्वेश्चन मार्क्स पर आपत्ति दर्ज करने का समय दिया गया है। आपत्ति दर्ज करें और आपत्ति बिल्कुल सुनिश्चित होकर ऑथेंटिक सोर्स जो आपके पास है उनके मुताबिक, हमने कमेंट बॉक्स में भी अपने आपत्ति दर्ज की है, आपत्ति दी है, उन पर आप शेयरिंग करके पैसे का शेयर करें, आपस में स्टूडेंट कलेक्ट होकर पैसों का शेयरिंग करके आपत्ति दर्ज करें। कोई सिंगल स्टूडेंट ऐसा ना करें क्योंकि उसके लिए शायद ये बड़ा खर्चा हो सकता है। हाँ, तो इस तरीके से इसका जो ऑप्शन गलत दिया गया है इस पर भी आपत्ति दर्ज करें, आपको मार्किंग मिलेगी। नेक्स्ट पर्सन की तरफ बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट नेक्स्ट पर्सन है, सीखने का पठार प्रक्रिया का मुख्य अभिलक्षण यह है, कथन किसका है? तो गेट्स और अन्य इसका बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए था, मगर ऑप्शन में थर्ड दिया गया है रास। तो देखिए सबसे पहले आपको बता दें जो सी एच डी पी के क्वेश्चन होते हैं, चाइल्ड पैडागोजी के क्वेश्चन, उस पर शायद आ, सीधे रूप से ये कह देना कि इसका प्रश्न ये है, मगर कुछ भी आपको जानना होगा कि गेट्स और अन्य इसका पहला बेहतर विकल्प माना गया है। यदि हम विकल्प तीन की बात करें तो पहला विकल्प जिसने दिया है शायद वो आंसर बदला जाए, इसके आंसर बदला जाए, उसे आंसर मिल जाए। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बेहतर वीडियो के साथ। क्या बदलाव है, क्या आयोग की रिपोर्ट है, उस सभी के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।